आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी जोदपूर के शादियों में बनने वली फेमस गोविन गट्टे की रेसिपी हेलो दोस्तों मैं हूँ रेनू स्वागत आपका मेरी किचन में तो चले शुरू करते हैं जोदपूर की फेमस गोविन गट्टे की सबजी यहां पर दिख रहा होगा मैंने दो बार बेसन लिया तो एक कप बेसन हमारा हो गया और धिया है इस रसिपी के लिए हमें बेसन को चानना बहुत ज़रूरी है तो देखो बैसन हमने छान लिए अब इसमें डालते हैं कुछ मसाले तो यहां पर डालरी में 1 teaspoon लालमिष का पाउडर, 1-4 teaspoon डालरी में हल्दी और बैसन है तो बैसन के अंदर 1 teaspoon अजवायन हम जुरूर डालेंगे 1.5 teaspoon डाल रही हूँ मैं भुने हुए जीडे का पाउडर और नमक डालोंगी स्वात कैनुसा और साथ ही में डो हमारा सॉफ्ट बने तो मैं 1 tablespoon तही डाल रही हूँ और 2 teaspoon डाल रही हूँ मैं refined oil तो पहले इन सारी चीजों को मच्छी तरीके से हाथ से mix कर लेंगे पानी के help से डोव बनाएंगे तो इस बात का थेयान अटना बेसन के अंदर पानी बहुत कम जाता है अगर अपने ज्यादा पानी डाल दिया तो जो बेसन है हमारा बिल्कुल पतला हो जाएगा थोड़ थोड़ा करके हम इसका डोव बना लेंगे तो देखो हमें बेसन का डोव इस तरीके से बना लिया अब मैं इसको 10 मिट के लिए rest के लिए रखूँगी यहां पर इसको बेसन को rest देना बहुत जरूरी है तो जब तक 10 मिट तक हमारा बेसन रेस्ट होता है अब तक हम इसके अंदर की filling बना लेते हैं यहां पर मैंने 100 ग्रम पनीड लिया इसको कद्दू कस कर लिया 1-2 teaspoon काली मिष्ट का पाड़र डालेंगे और एक हरी मिष्ट को बारी कट करके डालें और 1 teaspoon नमक अधर और सब चीजों को अची तरीके से मिक्स कर लेंगे तो एक बात का हम विष्ट धियान रखेंगे जो हम पनीड के मिक्सिंग करेंगे तो उसको हम हलके हाथ से मिक्स करेंगे हतेली के बीच में रखे अच्छी तरीके से शेप देंगे ताकि एंदर कोई ग्रायक नहीं बढ़ें और इसको उंगलों के इतना बाड़ करेंगे जितना हम पापड़ी चाट खाते हैं तो उसकी पापड़ी इतिए उतना साइज हम रखेंगे इसको और बीच पेसे साइज के पटली होनी चाहिए तो पनीर के फीलिंग感 dife में बढ़ देंगे और तो फिलिंग न Insurance पांले या बाल लापम चैन को और फ्रेंस यहां पर मैं एक बात और आपको बताती चलू जो हमने पर पनीर की फिलिंग जो बनाई है उसमें से हम दो चमश के करी फिलिंग को बचा के रखेंगे उसका यूज हम सब्सक्रीक के अंदर करेंगे तो देखिए इस तरीके से हमने सारे जो गटे उनको बना लिया और थोड़ी सी फिलिंग को बचा के तो अब बार यह गटे को बॉल करने की तो यहां पर मैंने एक पैन के अंदर तीन कब पानी लिया जब उसके अंदर बॉल आ जाएगा तब इसके अंदर हम डालेंगे गटे अपने तो देखिए पानी के अंदर बॉल आ गया अब इसके अंदर हम डाल देते हैं गटे और हल और फट जाएंगे सकेंदर से फिलिंग भार आ जाएगी तो लगबग इसको हमको बॉइल करने में 7-8 मिनिट का टाइम लगेगा और इसको हम पैचाने कैसे कि गट्टे हमारे बॉइल हो गए तो गट्टे जब हमारे बॉइल हो जाएंगे तब यह उपर भी आजाएंगे और और बॉइल करना है तो देखिए फ्रेंज हमारे गट्टे अच्छी तरीके से पॉफ्रक्ट और भड़िया से उबल गए इनको प्लेट में निकाल लेते हैं और प्लेट में निकालने के बाद इन्हें हमें कम से कम 15 मिन तर ठंडा करना पंक्खी के नीचे रखके और याप गट्टों का पानी देख रहें इसको में फेक ना नहीं है जब हम सब्जी बनाएंगे तो इसी पानी का यूस करेंगे तो लगबग 20 मिन हो गए हमारे गट्टे अच्छे से ठंडे हो गया चिपक भी नहीं रहें अब इनको फ्राइब करते हैं गट्टों को में शैलो फ्रा साले जाएंगे वह हम देख लेते हैं कौन-कौन से जाएंगे एक टेबल स्पून घर का दई उसके अंदर मैं डाल रहें दो चमश धनिया पाउडर हाफ टी स्पून डालूंगी हल्दी और एक चमश डाल रहें मैं कश्मीरी मिर्श का पाउडर और नॉर्मल मिर्श का क्याइक टूकड़ा नां डाल दोंगे साबुत्खड़ मसाले तो साबुत खड़े मसाले कंदर मैं ले ली एक तेश-पत्ता चार-पाच्छ पाले मिर्श एक डाल टुकड़ा एक जीरा चाबुत निया दो अच्छी रिए प्यादर प्यास को हमने चुपर के अंदर चॉप प्यास बूण गूण गौ्ब एक टीसपून अधरक और एक टीस्ट्पून लट्सन है इसको भी प्यास के साथ में बूण लेंगे प्यास ग्ल्टर रॉर्ण का हो जायं तब इसके अंदर ढ़ने को पूरी मैं आप सबस्काएं तो टमाटर हमारे गल गजा है अब ढालें गाए तो इस मसाले को अगर टुरहनुति डाल देंगे तो तो ख़च जया, थोड़ा इस तरी की घ् democratic ग्रेवी जान की जया, तो तो जो आ confuses नहीं मछों की अखें तो फ्रेंस हमारी पक गई आप देख पा रहे होंगे गट्टोप पानी था और यदी आपको ग्रेवी थोड़ी और पतली करनी हो तो इसके अंदर आप जो एक्स्ट्रा पानी डालें गरम करके डालीएगा गरम करके डालीएगा अगर थंडा पानी डाल दिया अब इस भी के और जाने देंगे जब अच्छा से बड़ा आ जाएगा तब इसके इंदर हम डालेंगे गट्ते जो उमने फ्राइ कर से रखे ते अभी आपको तो ग्रेवी थोड़ी दिखाई दे रही है जब इसके इंदर गट्ते पक जाएंगे तो जब अब जाएगे तो शारे वहां तो और आप डाल देंगे इसके अंदर पनीर हमने बचा के रखा था इसको भी हम ग्रेवी के साथ थोड़ा पकने देंगे और यदि आपको थोड़ी सी सब्जी गाड़ी पसंद है तो आप मत डाल लिएगा अब इसके उपर डाल लेंगे उपर से हरा धनिया बारी कटा हुआ तो इस सब्जी को अंजॉय करें पूरी पराठे और राइस के साथ में तो मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ में तब तक हैपी कुकिंग